नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर। दोस्तों आज से इस वीडियो के साथ अपन स्टार्ट करते हैं आगामी पुलिस भर्ती परीक्षा की तैयारी। तो मित्रों अपन सबसे पहले सॉल्व करेंगे पिछले वर्षों के पुराने पेपर, जिसमें हम आज 14 जुलाई 2018 को हुए फर्स्ट शिफ्ट के भाग स के 60 महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। दोस्तों Part -C है, इसमें राजस्थान सामान्य ज्ञान से संबंधित है ये 60 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो कि इस वीडियो में अपन सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि अभी तक आपने YouTube channel GK help with JRB को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दे, ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि जो पुराने वर्षों के पेपर हैं, जैसे 14 और 15 जुलाई को टोटल 4 शिफ्टों में पेपर हुए थे। प्रत्येक शिफ्ट में राजस्थान सामान्य ज्ञान से 60 क्वेश्चन पूछे गए थे, तो टोटल जो क्वेश्चन हो गए वो हो गए 240 क्वेश्चन। 240 क्वेश्चन दोस्तों अपन आने वाले वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये हमारा फर्स्ट वीडियो है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, माउंट आबू में निम्नलिखित में से कौन सा जैन मंदिर स्थित है? ऑप्शन आपके सामने कामाख्या, दिलवाड़ा, महावीर, रणकपुर। तो दोस्तों माउंट आबू में है दिलवाड़ा जैन मंदिर, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजपूत वास्तुकला का निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक कछवा यानी कि कुशवाहा शासकों की प्राचीन राजधानी था? तो दोस्तों कछवाहा शासकों की प्राचीन राजधानी था आमेर दुर्ग, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य गुर्जर यानी कि गुर्जर समुदाय से संबंधित है? ऑप्शन आपके सामने है, अग्नि नृत्य, तेरह ताली नृत्य, घेर नृत्य, चरी नृत्य। तो दोस्तों इसका ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, चरी नृत्य ये गुर्जर समुदाय से संबंधित है, यानी कि डी ऑप्शन राइट है। और मेघवाल जाति से संबंधित तेरह ताली नृत्य दोस्तों, जो कि बाबा रामदेव जी के मेले पर किया जाता है, और अग्नि नृत्य जसनाथी संप्रदाय से संबंधित है, यह भी आपको ध्यान रखना है।
अगला क्वेश्चन है, राजस्थान पर आक्रमण करने वाले और सोलहवीं शताब्दी के आरंभ में एक एकीकृत राज्य बनाने के लिए पहले मुगल सम्राट का नाम क्या है? तो दोस्तों ऑफिशियल आंसर की के अनुसार इसका उत्तर है अकबर, यानी कि ए ऑप्शन राइट है। तो आपको याद रखना है अकबर एकीकृत राज्य बनाने वाले मुगल शासक राजस्थान में थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोधपुर का लोकप्रिय नाम क्या है? बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों, हाल फिलहाल के जितने भी एग्जाम हुए वहां पर यह क्वेश्चन पूछा जाता है कि जोधपुर का लोकप्रिय नाम क्या है या ब्लू सिटी किसे कहते हैं या नीली नगरी किसे कहते हैं। तो इसका जो सी ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा, नीली नगरी, सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी और मेवाड़ वासियों के बीच चित्तौड़गढ़ की घेराबंदी किस वर्ष हुई थी? तो दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी और मेवाड़ वासियों के बीच चित्तौड़गढ़ की घेराबंदी हुई थी 1303 ईस्वी में, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस चाहमान या चौहान शासक ने 12वीं शताब्दी ईस्वी में बिसलपुर की स्थापना की थी? तो दोस्तों बिसलपुर की स्थापना की थी विग्रहराज चतुर्थ ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको याद रखना है, इसका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। बिसलपुर की स्थापना किसने की थी? विग्रहराज चतुर्थ ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांसवाड़ा का मानगढ़ धाम किस समुदाय से संबंधित है? तो बांसवाड़ा का जो मानगढ़ धाम है ये भील समुदाय से संबंधित है, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करें और अगर आप राजस्थान पुलिस भर्ती परीक्षा, पटवारी भर्ती परीक्षा, ग्राम सेवक भर्ती परीक्षा या आरपीएससी से संबंधित जो भी भर्ती परीक्षा की तैयारी करें तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रहवीं शताब्दी के महाराणा कुंभा ने मालवा और गुजरात के मुस्लिम शासकों को पराजित करके अपनी विजय को अमर बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस का निर्माण किया था? तो दोस्तों विजय स्तंभ का निर्माण किया था, यानी कि डी ऑप्शन इसका राइट है। यह भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने टोंक में नृत्य, गायन और संगीत के लिए एक शानदार हॉल सुनहरी कोठी का निर्माण करवाया है? बहुत बार एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा गया है कि सुनहरी कोठी का निर्माण किसने करवाया है, और ज़्यादातर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि सुनहरी कोठी कहाँ स्थित है। तो आपको याद रखना है ये सुनहरी कोठी है टोंक में स्थित है और इसका निर्माण है वो करवाया था नवाब मोहम्मद इब्राहिम अली खान ने। किसने? नवाब मोहम्मद इब्राहिम अली खान, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट है।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शासक ने टोंक में प्रसिद्ध मंदिर श्री कल्याण जी का निर्माण करवाया था? तो श्री कल्याण जी का निर्माण करवाया था राजा दिग्व ने, यानी कि बी ऑप्शन इसका राइट है। और आपको याद रखना है जो श्री कल्याण जी का मंदिर है वो कहां पर है? टोंक में, और इसका निर्माण राजा दिग्व ने करवाया था। अगला क्वेश्चन है, 1938 में जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? दोस्तों प्रजामंडल से संबंधित बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपको याद रखना है जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष थे 1938 में जमनालाल बजाज, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1916 में निम्नलिखित में से किसने बिजोलिया किसान पंचायत का आयोजन किया था? तो दोस्तों 1916 में बिजोलिया किसान पंचायत का आयोजन विजय सिंह पथिक ने किया था। विजय सिंह पथिक जिनके बचपन का नाम भूप सिंह था, तो इसका बी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के भीलों के लिए गोविंद गुरु द्वारा गठित सामाजिक धार्मिक संगठन निम्नलिखित में से कौन सा था? ऑप्शन आपके सामने संप सभा, ब्रह्मा सभा, ग्राम सभा, आत्मीय सोसाइटी। तो बताइए दोस्तों इसका क्या उत्तर होगा? संप सभा। किसके द्वारा गठित था? गोविंद गुरु, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, 1922 में राजपुताना में गवर्नर जनरल के एजेंट निम्नलिखित में से कौन थे? तो दोस्तों 1922 में यह बताना कि राजपुताना के गवर्नर जनरल के एजेंट कौन थे, तो इसका जो सी ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा, रॉबर्ट हॉलैंड। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको याद रखना है 1922 में रॉबर्ट हॉलैंड राजपुताना के गवर्नर जनरल एजेंट थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लया झीलें राजस्थान के किस भौगोलिक अंचल में मिलती है? तो दोस्तों थार के मरुस्थल में मिलती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। प्लया जो झीलें है वो थार के मरुस्थल में मिलती है। अगला क्वेश्चन है, थार के मरुस्थल में पाए जाने वाले अर्धचंद्राकार रेत के टीलों को क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार एग्जाम में ये रिपीट भी हुआ है। जो थार के मरुस्थल में अर्धचंद्राकार रेत के टीले पाए जाते हैं उन्हें कहा जाता है बरखान। क्या कहा जाता है? बरखान, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
अगला क्वेश्चन है, अरावली पर्वत का विस्तार है। ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों, मध्य प्रदेश के सीहोर से दिल्ली तक, राजस्थान के उदयपुर से दिल्ली तक, गुजरात के पालनपुर से दिल्ली तक, उत्तर प्रदेश के आगरा से दिल्ली तक। तो दोस्तों इसका जो सी ऑप्शन है वो राइट है, गुजरात के पालनपुर से लेकर दिल्ली तक अरावली का विस्तार है, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट है। बहुत बार यह क्वेश्चन पूछा गया है तो आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा पर्वत राजस्थान को दो प्रमुख भागों में विभाजित करता है? ऑप्शन आपके सामने हिमालय पर्वत, विंध्याचल पर्वत, नीलगिरी पर्वत, अरावली पर्वत। तो दोस्तों जो अरावली पर्वत है यह राजस्थान को दो प्रमुख भागों में डिवाइड करता है। दोस्तों जो राजस्थान का नक्शा है इससे यहाँ से अरावली गुजरती है और दो पार्ट में डिवाइड करता है, एक इधर एक इधर। तो आपको याद रखना है। दो क्वेश्चन आगे दोस्तों अरावली से देखिए कि गुजरात के पालनपुर से दिल्ली तक अरावली का विस्तार है और ये अरावली राजस्थान को दो पार्ट में डिवाइड करती है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में सर्वाधिक वार्षिक वर्षा किस स्थान पर होती है? दोस्तों यहाँ पर देखिए स्थान पूछा है कि सर्वाधिक वार्षिक वर्षा किस स्थान पर होती है, तो आपको याद रखना है माउंट आबू में। कहाँ पर होती है? माउंट आबू में। अगर जिला पूछा जाता तो दोस्तों जिला कौन सा होता? झालावाड़। जिला झालावाड़ और स्थान है माउंट आबू, जहां पर सर्वाधिक वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरित राजस्थान कार्यक्रम का संबंध किससे है? तो दोस्तों हरित राजस्थान कार्यक्रम का संबंध किससे है? वृक्षारोपण से, यानी कि बी ऑप्शन इसका राइट है। ज्यादा से ज्यादा वृक्षों का रोपण करेंगे तभी तो हरा भरा रहेगा राजस्थान। तो आपको याद रखना है हरित राजस्थान का संबंध है वृक्षारोपण से। अगला क्वेश्चन है, कृष्ण मृग को देखने के लिए हमें राजस्थान के किस अभयारण्य का भ्रमण करना चाहिए? तो दोस्तों इसका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, ताल छापर अभयारण्य का। ताल छापर अभयारण्य कहाँ पर स्थित है? अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको याद रखना है चूरू में। कहाँ पर है? चूरू में। ताल छापर झील भी है, वो भी चूरू में ही स्थित है। यहाँ पर काले हिरन देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में सेवन शब्द का संबंध किससे है? तो दोस्तों सेवन शब्द है, इसका संबंध है घास से, सेवन घास, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। सेवन घास है दोस्तों, बहुत ही पौष्टिक घास है, होती है, तो आपको याद रखना है इसका संबंध है घास से। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में 19वीं पशु गणना कब की गई थी? ऑप्शन आपके सामने 2011, 2015, 2012, 2014। तो दोस्तों 19वीं पशु गणना की गई थी 2012 में, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थानांतरित कृषि को राजस्थान में किस नाम से जाना जाता है? स्थानांतरित कृषि को राजस्थान में जाना जाता है वालरा के नाम से। किस नाम से? वालरा के नाम से, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, राणा प्रताप सागर सिंचाई परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों राणा प्रताप सागर सिंचाई परियोजना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है, चंबल नदी पर स्थित है। किस नदी पर? चंबल नदी पर। चंबल नदी पर दोस्तों चार बांध स्थित है और राजस्थान की एकमात्र बारहमासी नदी है वो चंबल है। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य को खनिजों का संग्रहालय कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आसान भी बहुत क्वेश्चन है। खनिजों का संग्रहालय कहा जाता है राजस्थान को, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनगणना 2012 के अनुसार, यहाँ पर दोस्तों 2012 लिख रखा है लेकिन जनगणना 2011 में हुई थी। जनगणना 2012 के अनुसार राजस्थान में सबसे कम लिंगानुपात किस जिले में रिकॉर्ड किया गया? ऑप्शन आपके सामने है धौलपुर, दौसा, भरतपुर, सवाई माधोपुर। तो दोस्तों सबसे कम लिंगानुपात रिकॉर्ड किया गया था धौलपुर में। कहां पर? धौलपुर में, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, झीलों की नगरी के नाम से प्रसिद्ध पर्यटक स्थल है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है और बचपन से हम सुनते हैं कि झीलों की नगरी के नाम से प्रसिद्ध है उदयपुर। कौन सा पर्यटक स्थल प्रसिद्ध है? उदयपुर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान का धार्मिक पर्यटन स्थल नहीं है? तो दोस्तों रामदेवरा बाबा रामदेव जी के लिए प्रसिद्ध, जो कि जैसलमेर में है, ये भी धार्मिक पर्यटक स्थल है। नाथद्वारा भी धार्मिक पर्यटक स्थल है, रणकपुर भी है, लेकिन जयसमंद ये नहीं है। तो इसका जो सी ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रजनकों में से कौन अविका कवच बीमा योजना के अंतर्गत बीमाकृत है? तो दोस्तों अविका कवच बीमा योजना है ये है मेष प्रजनक यानी कि भेड़ प्रजनक के लिए, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट है। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है, अविका कवच बीमा योजना का संबंध है भेड़ प्रजनक से। अगला क्वेश्चन है, उद्यमियों को निवेश और अन्य सुविधाएं प्रदान करने के लिए राज्य में कितने जिला उद्योग केंद्र और उप केंद्र कार्य कर रहे हैं? तो बताइए दोस्तों कितने जिला उद्योग केंद्र और उप केंद्र कार्य कर रहे हैं? तो इसका जो राइट हो जाएगा ऑप्शन बी, 36 जिला उद्योग केंद्र और 8 उप केंद्र राजस्थान में काम कर रहे हैं। किनको? उद्यमियों को निवेश की सुविधाएं देने के लिए। याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत केंद्र पावर स्टेशन राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड के स्वामित्व और संचालन के अधीन नहीं है? तो दोस्तों अगुचा डी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, रामगढ़ गैस विद्युत केंद्र गैस पावर स्टेशन राजस्थान के किस जिले में स्थित है? यह भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया, गया दोस्तों। रामगढ़ जो गैस विद्युत केंद्र है ये किस जिले में स्थित है? तो आपको याद रखना है जैसलमेर में, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है, जैसलमेर में रामगढ़ गैस विद्युत केंद्र स्थित है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में निम्नलिखित में से कौन सी योजना दिव्यांगों के लिए नहीं है? ऑप्शन है आस्था योजना, समावेशी शिक्षा योजना, पोलियो सुधार शिविर योजना, रसीम योजना। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए आस्था योजना दिव्यांगों के लिए नहीं है, यानी कि ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा दिव्यांगों के लिए समावेशी शिक्षा योजना का एक घटक है? नहीं है। तो इसका राइट हो जाएगा जागरूकता के लिए चल वाहन की व्यवस्था, यानी कि डी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में किस वर्ष मुख्यमंत्री बीपीएल जीवन रक्षा योजना को आरंभ किया गया था? ऑप्शन है 2009 में, 2005 में, 2006 में, 2008 में। तो इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा 2009 में। राजस्थान में 2009 में मुख्यमंत्री बीपीएल जीवन रक्षा कोष योजना प्रारंभ की गई थी 2009 में। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में कौन सा विभाग वरिष्ठ नागरिकों के लिए वरिष्ठ नागरिक तीर्थ यात्रा योजना आयोजित करता है? तो दोस्तों वरिष्ठ नागरिक तीर्थ योजना यात्रा योजना आयोजित करने वाला विभाग है देवस्थान विभाग, और इसका मुख्यालय उदयपुर में आपको याद होगा, और वर्तमान में इसके मंत्री है विश्वेंद्र सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में पूर्व सैन्य कर्मियों के हित लाभों के लिए समेकित निधि की प्रबंधन समिति के अध्यक्ष कौन है? तो बताइए दोस्तों इसका क्या उत्तर होगा? इसका उत्तर होगा राजस्थान के राज्यपाल, यानी कि ए ऑप्शन इसका राइट है। और प्रेजेंट टाइम में राजस्थान के राज्यपाल कौन है? कलराज मिश्र। दोस्तों अभी इनकी नियुक्ति हुई है तो आपको ध्यान रखना है, वर्तमान में राजस्थान के राज्यपाल है कलराज मिश्र। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य विधानसभा में वर्तमान में कितनी स्थायी समितियां अस्तित्व में है?
ऑप्शन है बीस, सत्रह, पंद्रह, बारह। तो बताइए दोस्तों इसका जो उत्तर है वो क्या होगा? सत्रह, यानी कि बी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्यों और अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आरपीएससी के सदस्य और अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है, इसका जवाब आपको बताना है। ऑप्शन है राजस्थान के राज्यपाल, राजस्थान के मुख्यमंत्री, भारत के राष्ट्रपति, राजस्थान के मुख्य सचिव। तो दोस्तों आरपीएससी के सदस्य और अध्यक्ष इनकी नियुक्ति करते हैं राजस्थान के राज्यपाल, यानी कि ए ऑप्शन इसका राइट है। अगला क्वेश्चन है, हनुमानगढ़ जिला किस वर्ष बनाया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपको याद रखना है श्रीगंगानगर से अलग करके हनुमानगढ़ जिला बनाया गया था उन्नीस सौ चौरानवे में, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के संबंध में सही नहीं है? तो दोस्तों आपको इनमें से वह विकल्प बताना है जो कि राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के संबंध में सही नहीं है। तो वो विकल्प है दोस्तों, आयोग में दो उपाध्यक्षों का प्रावधान है, ये सही नहीं है, बाकी सभी सही है। अध्यक्ष के रूप में केवल उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति हो सकती है, यह भी सही है। आयोग के सचिव पदानुक्रम में राज्य सरकार के सचिव के स्तर से नीचे नहीं होते, ये भी सही है। आयोग की अपनी खुद की जांच एजेंसी होती है, ये भी सही है। ये तीनों जो है ऊपर वाली ये सही है, लेकिन आयोग में दो उपाध्यक्षों का प्रावधान है, ये गलत है, तो इसका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के लोकायुक्त निम्नलिखित में से किस अधिकारी के विरुद्ध जांच कर सकते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको बताना है कि इसका क्या उत्तर होगा। तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन डी, राजस्थान की किसी भी नगर पालिका के महापौर के विरुद्ध जांच कर सकते हैं, यानी कि डी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस निकाय का चुनाव राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा संपन्न किया जाता है? राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा संपन्न किया जाने वाला चुनाव कौन सा है दोस्तों? पंचायती राज व्यवस्था का चुनाव, यानी कि डी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में दिलवाड़ा जैन मंदिर स्थित है? ऑप्शन आपके सामने भीलवाड़ा, हनुमानगढ़, सिरोही, टोंक। तो दोस्तों दिलवाड़ा जैन मंदिर, इससे रिलेटिव इसी पेपर में पहले क्वेश्चन पूछा गया था कि माउंट आबू में इनमें से कौन सा मंदिर स्थित है, वहां पर उत्तर था दिलवाड़ा में। और आपको मालूम है दोस्तों माउंट आबू है ये किस जिले में स्थित है? सिरोही में। तो एक ही पेपर में दो क्वेश्चन रिपीट हो चुके हैं, तो आपको पेपर ध्यान से करना चाहिए क्योंकि पेपर में भी कभी-कभी क्वेश्चन का उत्तर मिल जाता है। तो इसका जो ऑप्शन होगा सी राइट, सिरोही में दिलवाड़ा जैन मंदिर सिरोही जिले में स्थित है।
अगला क्वेश्चन है, हरनी महादेव मंदिर किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है भीलवाड़ा, चूरू, बांसवाड़ा, सीकर। तो हरनी महादेव मंदिर स्थित है भीलवाड़ा जिले में, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है, हरनी महादेव मंदिर भीलवाड़ा जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, सालिम सिंह की हवेली और नथमल की हवेली किस जिले में स्थित है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत ही आसान क्वेश्चन और एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। तो सालिम सिंह की हवेली, नथमल की हवेली और पटवों की हवेली ये जैसलमेर जिले में स्थित है, यानी कि डी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किलों और उसके शहरों जिलों के निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा मिलान सही ढंग से मेल नहीं खाता है? तो दोस्तों इनमें से देखते हैं, तारागढ़ बूंदी ये सही है दोस्तों, वैसे तारागढ़ अजमेर भी, भी है, तो आपको याद रहे तारागढ़ बूंदी ये सही है। अगर अन्य बात करें तो राजस्थान का जिब्राल्टर है, उसे भी तारागढ़ कहते हैं, जो कि अजमेर में है। गागरोन झालावाड़ ये भी सही है, गागरोन झालावाड़ में है। सोनारगढ़ जैसलमेर ये भी सही है। तो बचता है कुंभलगढ़ उदयपुर, ये सही नहीं है, कुंभलगढ़ है दोस्तों राजसमंद में, तो इसका डी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस समारोह में किसी देवता या देवी के सामने छोटे बच्चे के बाल पहली बार काटे जाते हैं, उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन आपके सामने भडार, आख्या, जड़ूला, समेला। तो उसे कहते हैं दोस्तों जड़ूला, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट है। राजस्थान कला एवं संस्कृति से ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका उत्तर है जुडूला। अगला क्वेश्चन है, सुरलिया एक आभूषण है जिसे कहाँ पर पहना जाता है? तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आभूषणों से रिलेटिव पहला क्वेश्चन पूछा गया है। तो सुरलिया आभूषण है, ये पहना जाता है दोस्तों कान में। कहाँ पर पहना जाता है? कान में, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक चित्रकारी शैली का सूची दो चित्र के साथ मिलान करें और नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर चुने। दोस्तों ये जो सूची है इसमें तो शैली बता रखी है और इस सूची दो है इसमें चित्र बता रखा है। तो नाथ द्वारा शैली से संबंधित कौन सा चित्र है ये बताना है। तो आपको याद होगा दोस्तों नाथ द्वारा शैली है, इससे संबंधित चित्र है पिछवाई, तो पी का क्या हो जाएगा दो। फिर है किशनगढ़ शैली, किशनगढ़ शैली से संबंधित है दोस्तों बनी ठणी, राजस्थान की मोनालिसा भी कहते हैं बनी ठणी को, है ना, तो इसका हो जाएगा पी का तीन। फिर है जोधपुर शैली, और जोधपुर शैली से बचा कौन है? ढोला मारू, और आर का हो जाएगा, क्यू का हो जाएगा तीन और आर का हो जाएगा एक। तो इसका जो ऑप्शन है वो डी राइट हो जाएगा, पी का दो, क्यू का तीन, आर का वन, यानी कि डी ऑप्शन राइट है।
अगला क्वेश्चन है, संत पीपाजी का जन्म स्थान निम्नलिखित में से कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको याद रखना है, संत पीपाजी का जन्म हुआ था गागरोन झालावाड़ में, यानी कि ए ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बनेश्वर मेले का आयोजन किस दिन किया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपको याद रखना है बनेश्वर मेले का आयोजन होता है माघ पूर्णिमा को, यानी कि ए ऑप्शन इसका राइट है। बनेश्वर मेला माघ पूर्णिमा को आयोजित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, विभिन्न नृत्य रूपों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य? असत्य कथन बताना है दोस्तों इन चार कथनों में से। पहला है, गिद्दड़ नृत्य शेखावाटी क्षेत्र से संबंधित है, जो कि सत्य कथन है, क्योंकि गिद्दड़ नृत्य यह शेखावाटी क्षेत्र से ही संबंधित है। फिर है, कच्ची घोड़ी में नकली घोड़ों का प्रयोग किया जाता है, कच्ची घोड़ी नृत्य इसमें नकली घोड़ों का इस्तेमाल होता है, यह भी सत्य है। फिर है, राई और बूढ़िया कालबेलिया नृत्य के मुख्य पात्र है, ये गलत है दोस्तों, असत्य कथन है Part -C वाला। और डी ऑप्शन है, तेरह ताली नृत्य कामड़ जनजाति की महिलाओं द्वारा किया जाता है, तो ये भी सही है दोस्तों, बाबा रामदेव जी के मेले में कामड़ जाति की महिलाओं द्वारा तेरह ताली नृत्य किया जाता है, तो इसका जो सी ऑप्शन है ये असत्य कथन है, तो सी राइट हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है, सूची एक साहित्यिक कार्य का सूची दो लेखक के साथ मिलान करें और नीचे दिए गए कोड में से सही उत्तर चुनें। तो दोस्तों इधर है साहित्यिक कार्य या साहित्यिक रचना ही है, किसके द्वारा की गई, इधर लेखक है। तो वीर विनोद की रचना किसने की थी दोस्तों? वीर विनोद की रचना की थी श्यामल दास ने। ये क्वेश्चन दोस्तों प्रत्येक एग्जाम में पूछा जाता है वीर विनोद वाला, तो आपको ध्यान रखना है वीर विनोद की रचना किसने की थी, श्यामल दास ने। तो यहाँ पर पी का तीन हो जाएगा। और गोरा बादल री बात, गोरा बादल री बात इसका हो जाएगा क्यू का एक जाटमल। फिर वीर सतसई, वीर सतसई दोस्तों सूर्यमल मिश्रण, तो पी का तीन, क्यू का एक और आर का दो, यानी कि 116 नंबर क्वेश्चन है, इसका हो जाएगा option B right, B option इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हबीब तनवीर का चरणदास चोर नामक नाटक मूल रूप से डैश द्वारा रचित एक शास्त्रीय राजस्थानी लोक कथा का रूपांतरण था। तो दोस्तों यह विजयदान देथा द्वारा रचित था, इसका रूपांतरण है ये, तो आपको याद रखना डी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। हबीब तनवीर का चरणदास चोर नामक नाटक मूल रूप से विजयदान देथा द्वारा रचित एक शास्त्रीय राजस्थानी लोक कथा का रूपांतरण था।
अगला क्वेश्चन है, यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में निम्नलिखित में से कौन सा किला सम्मिलित है? तो दोस्तों बात करें जैसलमेर का किला ये भी सम्मिलित है, चित्तौड़गढ़ का किला ये भी सम्मिलित है, कुंभलगढ़ का किला ये भी सम्मिलित है। तो इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, एक, दो और तीन, ये तीनों सम्मिलित है। अगला क्वेश्चन है, बांसवाड़ा में स्थापित राजस्थान के राज्य जनजातीय विश्वविद्यालय का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो दोस्तों जो राज्य जनजातीय विश्वविद्यालय जो कि बांसवाड़ा जिले में, इसका नाम बदलकर कर दिया है गोविंद गुरु ट्राइबल यूनिवर्सिटी। तो आपको याद रखना बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। करंट जीके से संबंधित क्वेश्चन है, गोविंद गुरु ट्राइबल यूनिवर्सिटी जो कि बांसवाड़ा जिले में स्थित है, जिसका अभी नाम परिवर्तित किया गया है। अंतिम क्वेश्चन है, स्टीव स्मिथ द्वारा कप्तानी छोड़ने के बाद आईपीएल 2018 में राजस्थान रॉयल्स टीम के कप्तान कौन बने? तो राजस्थान रॉयल्स टीम के कप्तान बने थे दोस्तों अजिंक्य रहाणे, यानी कि डी ऑप्शन इसका राइट है। तो दोस्तों ये थे मोस्ट इंपोर्टेंट 60 क्वेश्चन। कितने क्वेश्चन? 60 क्वेश्चन। और ये हमारी फर्स्ट शिफ्ट थी। इसके बाद तीन शिफ्ट और आनी बाकी है दोस्तों, जिसमें 60-60 क्वेश्चन होंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें और अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। दोस्तों ध्यान रखें, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।